बनेगी, जरूर बनेगी। मटन बिरयानी, चिकन बिरयानी सब बनेगी, लेकिन तौकीर हुसैन अगर खाने पर रुक जाए तो?
भाई तौकीर मियाँ, आप रुक ही जाइए, आपकी वजह से हमें भी खाने को मिल जाएगी। <laughs> और फिर लंच का वक्त तो होने ही वाला है।
इस इज्जत का बहुत बहुत शुक्रिया, मगर मैं माफी चाहूंगा।
आप तो गैरों की तरह बात कर रहे हैं। आपने मेरी एक बात रख ली है, अब दूसरी भी रख लीजिए प्लीज। आप लंच करके ही जाइए।
मैं जरूर करता, मगर लंच का वादा नहीं किया था मैंने।
तो आप कर लीजिए।
देखिए, मुझे मजबूर मत कीजिए प्लीज।
nameera, तुम कुछ नहीं कहोगी इनसे?
मैं मैं सुन रही हूँ, यही ठीक होगा।
मेरे ख्याल से अब्बू अब मुझे चाय ले आना चाहिए। अम्मी, आप मेरा हाथ बटाएंगी ना?
हाँ हाँ।
अब्बू, आपने कहा था बबलू को आइसक्रीम दिलाएंगे, जाइए ना।
अरे भाई, दामाद इतने दिनों के बाद आए हैं, इनको छोड़कर तो मैं कहीं नहीं जा रहा। हाँ हाँ।
अब्बू जाइए ना।
जाइए जाइए।
ओ हाँ हाँ, अरे भाई हमने इनसे वादा किया था हम इनको आइसक्रीम खिलाएंगे, हम अभी आते हैं बस, हैं? और फिर आप लोगों को भी तो वो मटन बिरयानी वगैरह की तैयारी करनी है ना, जाइए किचन में, मैं हाजिर हुआ अभी। हाँ आओ बेटा।
heena, मैं किन लफ्जों में तुम्हारा शुक्रिया अदा करूं? तुमने जो किया है, मैं मैं सचमुच बहुत खुश हूँ।
अम्मी, मेरी तो बस यही कोशिश है कि nameera का घर दोबारा बस जाए, इसलिए तो मैंने अब्बू को बबलू के साथ भेज दिया और आपको यहाँ बुला लिया, ताकि उन दोनों को अकेले में बात करने का, एक दूसरे के गिले शिकवे दूर करने का मौका मिले।
हाँ, और शायद इससे उन दोनों के दिल का मैल भी मिट जाए। अरे ये खैरू कहाँ चला गया? आ, मैं अभी आई। आप क्या कर रहे हैं? आप तो बबलू को लेकर आइसक्रीम लाने गए थे।
उसे तो मैंने खैरू के साथ भिजवा दिया।
लेकिन आप यहाँ क्या कर रहे हैं?
मैं देखना चाहता हूँ कि इन दोनों में रंजिश कम हुई या नहीं।
चाय हाजिर है, और कुछ लाऊं? तो फिर मैं बिस्किट ही ले आती हूँ।
कोई कुछ बोलता ही नहीं, दोनों खामोश हैं।
चाय गरम पी जाती है।
चलो शुरुआत तो हुई।
आप चाय में शक्कर अब भी दो चम्मच ही लेते हैं या फिर?
सुना आपने, nameera को याद है सब।
हम्म,
चलो शुक्र है, मेरे बारे में तुम्हें अभी तक इतना तो याद है।
फिर खामोशी? अरे कुछ तो बोलो।
बबलू वहाँ आपको तंग तो नहीं करता है?
करे भी तो क्या, मुझ में बर्दाश्त की ताकत बहुत है। याद आती है?
बहुत। और जब वो चला जाता है तो उसके अगली बार आने का इंतजार रहता है।
तुम किसकी बात कर रही हो? बबलू की?
तो और किसकी बात करूंगी मैं?
तौकीर का नाम ले लेती तो क्या जाता इसका।
गुलनार, लगता है आज कोई नई बात नहीं होने वाली।
तुम यहां खुश हो?
हम्म। और आप?
जब तुम यहां खुश हो तो समझ लो मैं वहां बहुत खुश हूं।
बबलू आपकी बहुत तारीफ करता है।
बच्चा है, उसे क्या मालूम कि उसका बाप कितना जिद्दी है, कितना हठ धर्म है, और अपनी मर्जी दूसरों पर थोपना उसकी आदत है। अपनी मर्जी के खिलाफ वो कोई चीज बर्दाश्त नहीं करता। बबलू ने मुझे जाना ही कहा है जो मेरी तारीफें करता। मुझे तो सिर्फ तुमने जाना है, <laughs> इसीलिए तुम आज इस घर में इतनी खुश हो।
आपके ख्याल से चाय गर्म पी जाती है, हर बातों बातों में चाय ठंडी हो जाएगी। पहले चाय पी लीजिए।
तो मैं चलता हूं।
नहीं नहीं रुको,
ये तो nameera को कहना चाहिए था।
मैंने कहा मैं चलता हूं।
आपकी मर्जी।
क्या हुआ, चले गए? हाँ, उन्हें रोकना चाहिए था ना तुम्हें। मैंने तुम दोनों को अकेले में बात करने का भरपूर मौका दिया था। कोई खुशगवार बात हुई?
नहीं वो
तो आखिर में तशरीफ ले गए?
कोई बात नहीं बेटी, उन्हें फिर किसी दिन बुला लेना।
ऐसे मौके पर sameer होता तो और भी अच्छा होता।
आज का ये दिन, आज का ये डिनर मुझे हमेशा याद रहेगा।
sameer, रात बहुत हो चुकी है, तुम्हारे घर में तुम्हारा कोई इंतजार कर रहा होगा।
तुम जिसकी बात कर रही हो ना, अब मुझे उसकी कोई परवाह नहीं रही।
हाँ sameer, लेकिन घर वालों के दबाव की वजह से तुम्हें उसकी परवाह करनी पड़ेगी।
देखो रूबी, आज मैं बड़े मूड में हूं, ऐसी बातें करके तुम मेरा मूड ऑफ मत करो। मैं तुम्हारे साथ ना भी रहूं तब भी मेरा दिल हमेशा तुम्हारी यादों में खोया रहता है। मैं तुमसे जुदा कभी हुआ ही नहीं। इस दिन का एक एक पल तुम्हारे साथ गुजारने में मैं कोई कसर छोड़ना नहीं चाहता हूं।
Okay, good night.
Good night.
Good night Sameer.
ये आ गया।
बरखुदार कहाँ थे सुबह से?
वो जरा यूं ही।
आओ आओ बैठो।
आओ।
कोई काम था मुझसे?
काम तो नहीं, मगर आज तुम एक अनहोनी को होनी में बदलते नहीं देख सके।
मैं समझा नहीं।
आज हमारे घर पर तौकीर हुसैन साहब तशरीफ लाए थे।
वो तो हमेशा आता है और
बाहर से ही चला जाता है, लेकिन आज घर के अंदर तशरीफ लाए।
क्या?
हम्म, सच बताएं भाई, हमारे दिल में तो खुशी नहीं समा रही थी उन्हें देखकर।
पर ये मुमकिन कैसे हुआ?
heena की बदौलत उसने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया।
सच में heena ने आज जो कुछ भी किया है उसके लिए हम हमेशा उसके एहसानमंद हैं।
हमारी उम्मीद बन गई है कि nameera का घर फिर से बस जाएगा।
खुदा का लाख लाख शुक्र है बरखुरदार कि heena जैसी बहू हमारे घर में है।
अब अगर heena चार दिनों के लिए भी इस घर से चली जाए तो ये घर मुझे काटने के लिए दौड़ेगा।
और जब heena अपने हनीमून के लिए चली जाएगी तब क्या होगा अम्मी?
आ, तब का तब देखा जाएगा।
बरखुरदार, बस यूं समझ लो कि ये घर अगर एक जिस्म है तो heena उसकी रूह है, और बगैर रूह के जिस्म बेजान हो जाता है।